आप देग रहे हैं जियोग्राफिय नदुनात आज इस वीडियो में बहुत फास लाइफ शेशन है जो की सलाक्रितिक मानचित्र या धरातली मानचित्र जिसको हम बोलते हैं टॉपोशीट टॉपोशीट इंटर्पिटिशन बेसिक चीज जो सबसे पहले जानना जुरूरी है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे हमारे शाद बने रहेंगे और यह जो क्लासेज हैं इंटर्फिडिशन टॉपोशीट के यह बिसिकली जैसे की सुईद नंदुकुमर पढ़ल इंवर्शीडी रायगर या नानन स्टेट में किसी स्टेट में फास्ट यार में सिलिबस में हैं किसी में सेकंड यार में सिलिबस में हैं किसी के बिये के फाइनल यार सिलिबस में हैं तो उसी स्टूडेंट के लिए काफी सा खास सेशन होने वाला है हमारे शाद बने रहेंगे आज इस वीडियो में हम बात करेंगे about the topocity history of topographical map फिर हम सारी symbols कैसे हम interpretation करेंगे सारी चीज बात करेंगे चलिए हमारे computer skin में सारी चीज आपके शाथ हम अमारे शाथ बने रहेंगे आप देख रहे है जियोग्राफिज नदनत और इस session में काफी महत्पुन बाते करेंगे और शिद्धा आपको हम ले जाएंगे हमारे computer skin में और एक चीज हम इस session में आपको देखांगे क्या आप भी आप घर बैटके अपना mobile phone से जो टोपोशीट मानचीतर हैं धरातली मानचीतर वो भी आप download कर सकते हैं तो हम देर नहीं करेंगे सीदा आपको ले जाएंगे हमारे computer skin में आपको किसी प्रकार दिक्कत नहीं होगी आप हमरे शद बने रहेंगे और ये वीडियो शेशन जो live classes चल रही हैं और हमरे शद live chat कर सकते हैं किसी प्रकार अगर display quality में आप अपना setting को quality बढ़ा ले ताकि आच्छा से आप देख पाए क्यूंकि topographical map जो है इसमें हिंदी में धरातली मानचित्र बोलते हैं सलाकृतिक मानचित्र बोलते हैं कई अलग-अलग बुग में अलग-अलग लिखे हैं हिंदी में तो basically ये जो topographical map है इसके बारे में हम थोड़ी बात करेंगे आज भारती सर्वेक्षिन विभाक के दारा basically भीविन उद्दिसों में पूर्ति के लिए उनेक प्रकार के मानचित्र बनाए गया है पुरे हमारे इंडिया में या भूगोल के विकास में बहुत सारे map मानचित्र बनते हैं तो उनमें से एक जो है आपका topographical map आज हम इस सेशन में practical geography के बहुत ही मौत पूर्ण सेशन है एक एक बारे की से हम चर्चा करेंगे आपको सारे चीज़ बताएंगे हमारे शाद बने रहेंगे जरूर सेयर कर दे और like बटन दबाना ना भूले क्योंकि आपको पता है like मुझे inspiration मुलती है और सबसे पहले जान लेंगे कि यह जो topographical map है toposheet जो map है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके पास भी होगी आपके department के lab में भी होगी यह मेरे lab के किचिव ही photo है मतलब यहाँ पे मैंने map को mobile से लिया था और आपके सामने रग रहे हैं कि topographical map जो है basically यह जो स्टलाक्रिति के सब्दों को पहले जानना होगा कि सब्दा अर्थ से मरूज आपका स्टलाक्रिति सब्द जो है स्टल और आक्रिति अर्थाथ यहाँ पे स्टल की आक्रितियों वाले मानचित्र से संब्दिद है और थाथ परिभर्षिद रूब में स्टलाक्रितिक मानचित्र बड़े पैमाने पर निर्मीद मानचित्र है जिसमें किसी स्टान के प्राकितिक एबंग मानव निर्मीद तथा व्रिष्टिद सुचनाओ की अने जो आपका अवस्तिती स्थान जैसे चिन रांग संकेत यहाँ पर कालर दिख रहे हैं बहुत सारा बहुत सारा लाइन दिख रही है अब जो आन्नून है उसको पता नहीं चल रहा है कि क्या है तो इसलिए यहाँ पर लिखा गया कि रांगू रेखाओ दारा यह जो है आपका बनती है और तिक्निकी स्वायता से जियोग्राफिकल इंफर्मेशन सिस्टेम जियाइस सब्टेयर से बनते हैं तो इसमें आप बोल सकते हैं आप हमारे गुरुजी के किताब भी है वो आप पर्चिस कर सकते हैं डेक्टर पी एल चांद्राकर जी का बहुत जानकरी हमें मिलेगी जैसे कि आपका अबिस्तार आपका उचाई आपका ढाल बनस्पति आपके अधिवास के बात करे इस जगह में रहनवाले वो तरह फीजर्स जैसे कि तलाव है, सुखा है कि पानी है, नदी है, नदी सुखा है कि जाल है, तो हार चीजों में हम इस इतने के बारे में इसलिए भूपत्रक का भूउगल दिवता या सोधार्थी के लिए काफी म्हुत्पुन होते ह। जो रिसर्च करते हैं वो इस मैफ की फाइदा उठाते हैं और इस मैफ के बिना रिसर्च Το प्लिड होना मुस्किल हो जाते हैं और जो विद्धारती हैं इस मैफ के बारे में इंटर्पिडेशन करना बहुत लोग जानते नहीं है कि क्या है मैफ तो आज इस वीडियो में मैंने इस सारी चीछ जो आपको मैं बता रहा हूं अपरदन का सरूब हम जान सकते हैं प्राकितिक बनस्पति को हम जान सकते हैं जल प्रपात को बनस्पति को जान सकते हैं आपको सारी चीज़ दिखाएंगे और सारी डिटेल हमको आपको बताएंगे उससे पहले में बोलूंगा आप अगर चाहे कि इस धरातली मानचीतर हम डाउनलोड कैसे करें, सर यह जो है हमारे पास नहीं है, लैब में, कई जगा में लैब में नहीं है, उनको लग रहा है कि कहां से मिलेगी यह मानचीतर, तो आपको मैं एक साजिशन दूंगा, यहाँ प आप जैसे डाउनलोड करेंगे, आपको स्वरू से थोड़ी से मैं बताना चाहता हूँ, अब अपना Google.com जो पेज है, मुबाइल से ओपन कर लेंगे, डेस्टॉप में, और वहाँ पे Google में जा के आप लिखेंगे, सर्वर इंडिया, सर्वर जियोग्राफिकल सर्वर इंडिया लिखेंगे, जियोग्राफिकल सर्वर इंडिया लिखने से आपके सामने इस तरह एक स्कीन आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं, सर्वर इंडिया, यहाँ पर लिखा है भारतिय सर्विक्शन बिभाग, जो जो website है educational map series जो की अनाख पकार के scale के map series आपको download आप खूद कर सकते हमारे प्रिय बिद्दर थी को मैं ये बोलना चाहूंगा आप खूद थोड़ा आगे बढ़िए हमेशा कितने दिन दूसरे के उपर depend करेंगे और live session class को जरूर join करें बार बार बोलता हूँ join करें पड़ें सिखें पता नहीं कई आजकल जो student है इधना shortcut में क्यों चल गया है पड़ते नहीं है complete जानना नहीं है क्या करें नया करें तो हमारे channel में बहुत सारा session है live classes है EPSC PSE आप देने जा रहा है नेड़ देने जा रहा है आप ज़रूर भिजिट करें तो यह website से आप इस तरह download page में जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि गुजरात के मानचीतर राजस्तान के मानचीतर पंजाब के मानचीतर करनेटक के मानचीतर उडिस्टा के मानचीतर उत्तर प्रदेश के मानचीतर ये सारी मानचित्त जो है आप फ्री में फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं निया उपेन सीरीज के माप चलिए आज की जो विशाय पर हम ध्यान रखेंगे तो आप इस मैप को डाउनलोड कर सकते हैं मैं आपको इंटर्पेटिशन बताऊंगा पूरे बड़े में दिखेगा आपके समने और काफी मज़ा आपको मिलेगी कैसा लग रहा है जुरूर आप कॉमेंट करें यह जो वीडियो क्लास है अगर आप 36 गड़ के या किसी राझ चके अपना मैप नंबर पता नहीं कोन सा मैप खरिदना है कोट कैसे मिलेगी तो इस तरह यह मैप भी आपके समने मिलेगी कि आप वहीं से भी डाउनलोड कर सकते है जो कि मैंने डाउनलोड करके आपको दिखा रहा हूं यह जो मानची रहा है हम भारती सार्विक्ष्ण जो बिभाग है सर्वव इंडिया वो साइट से भी आप इसको डाउनलोड कर जो है इसको एक introduction देना चाहूंगा कि actually ए टॉपोग्राफिकल माप या स्टलाकृतिक मानचित्र जो है इक क्या है कि ये टॉपोग्राफिकल मैप basically हमारे सर्भव इंडिया भारत जो है मानचित्र बनाते हैं और इन स्टलाकृतिक मानचित्र जो है प्राकिती के वग मानव के निर्मीद होते हैं और इसलिए भुगल देपता और भुगलिक अध्धायन का संपूर्ण जो है उपकरन तथा भौतिक और मानव के जो क्रियाकला भी हाँ पर देखने को मिलती इस मानचित्र में और सलाकृतिक मानचित्र को धरातल पत्रक भी का जाता है या सलाकृतिक मान के उचाई के अपरदन के प्राकितिक बनस्पति के सारी चीज़ों है हम जान सकते हैं उसका भी डिटेल विस्तर बताऊंगा उसके पहले हम जान लेते हैं कि इसके इतिहास क्या है इस हिस्ट्री ऑफ टपोगाफिकल मैपिंग के बारे में आपको जानना बहुत बहुत करूंगा कि आप पूरा सेशन कंप्लीट देखें ताकि आपको पूरे डाउट क्लियर हो जाए चलते हैं 1767 में सवन 1767 में क्या हुई थी वो मैं सिधा आपको यहां पे पें का इस्तेमाल करूंगा ताकि आपको समझाने के लिए आपको आपको समझ में आसानी से आजाएग यहां पे मैं देखा रहा हूँ कि आपको 1767 में क्या हुई है कि 1767 में भारत भूभाग के जो चित्रपाट अर्था टोपो सिट के लिए सार्वप अथम जो इस्ट इंडिया कमपनी सन 1767 में भारती सार्वेक्शन विभाग का गठन किया था तथा मेजर जेम्स रे नल इसका याद रखेंगे मेजर जेम्स रेनल जो है सार्वयार जेनरल बनाया था 1767 में और मेजर रेनल ने आपने कार्यकरम में प्रशिद्ध हिंदुस्तान का मानचित्र प्रकाशित भी उन्होंने करवाया था इसको भूलना नहीं है इसका याद रखेंगे दूसरी हम आगे यहाँ पे 1802 में जो सान 1802 में करनल विलियम आपका लेंटन यह जो लेंबटन जो है लेंबटन करनल विलियम लेंबटन बिसिकली और इसके बाद सर जर्च एवरेस्ट जो है भारत के सर्वेयर जनरल बने और उनके इन्होंने संपुर्ण देश का एक त्रिवुजन विधी से एक ट्रेंगुलेशन विधी से सर्वेक्षेन कराया और एक ही आधार तल पे संदर्ववे सलक्रतिक मानचित्र का एक पूर्ण आकार उन्होंने देने का प्रयास किया था नेक्ष्ट सॉन 1957 में हम आ जाते हैं 1957 में क्या हुई 1957 में सॉन 1957 के पूर्व मापनी के रूम में ब्रिटिस जो माप प्रणाली का प्रचलन था बैसिकलिए यहां पे बिग्गान और प्रदुगी जो बिभाग है और अधीम राश्ट्य सार्वेक्षन जो नेशनल सार्वेयर जो टीम है मानचित्र बनाने के कर्ज़ परम किया था 1957 में और बिटिस माप प्रणाली का प्रचलन था और इसके प्रश्चाद मैट्रिक प्रश्पनाली अपनाए गया जिसके अनुशार सभी प्रकार के मानचित्र का प्रकाशन किया गया था तो काफी इंपॉर्टेंट है इसको बनाए गया दो हजार पांच के जो पुरुव प्रकाशित सलाक्रितिक मानचित्र जो थे यह वारे आपका अब्रेस डाटम और आपका पावलिक जो प्रच्षेप का उनुशार था बट नभीन मानचित्र में कुछ चेंज हुई है नया माब भी जो देख रहा है आप नया मैब है यहां पर यह जो अधरित जो है इसका इतिहाज है ओपन सीरिस का मैब आभी जो बर्तवन में चल रहा है तो यह आपके समने हमने हिस्ट्री आप टोफोशीट जो है आपके समने हमने रखा दूजरी होर हमको जानना है कि सार्व्याव इंडिया के जो मैव है इसमें हम कुछ-कुछ इंडिया एड़्जस्ट्मेंट, इंटरनेशनल सिरीज, वाल्ट, एरोनेटर, चैड, एन जनरल मेप, एन स्टेट मेप यह क्या-क्या होते हैं इसके बारे में मैं बहुत जल्द से आपको बताऊंगा कि जो सिरीज होते हैं भारत और एड़्जस्ट्मेंट कांट्री इसलिए मैंने इंग्लीज में यहां पर आपको लिगने का प्रयास किया यहां पर मैंने जो बता रहा हूं है इंडिया और एड़्जस्ट्मेंट का मतलव है कि भारत एवंग निकडवर्ती देश के जो सिंकला जो मैव है इसमें इस मानचित्र बनाए गया है 106 मानचित्र जिसमें मानचित्र के 4 डिग्री, 4 डिग्री अक्षांक्स एवंग 4 डिग्री देसंतर के बीच स्तीत छेत्र में पदर्शित करता है इसको याद रखेगा और इस सिंकला में मानचित्र का मापनी जो है एक उनुपात बराबर आपका 10 लाक्स याद रखेगा इस मानचित्र क जो map ratio होता है यहां पे लिकुंगा नहीं आप लोग जीन के बाद आपका पांची रो लगाओगे तो यहाँ आपका उनुपात में स्केल में बनाए गया था ठीक है एक सोच्वाइव मान चीतर जो है बनाए गया था चार डिजरी अक्षांग सेवंग चार डिजरी देसंदर के बीच स्थीत जो प्रदस्थी करता है और इस जो सरिंखळा के मानचित्र में जो भारती सर्व इक विभाग है फालख इंडियान विन्डिया एक इंडियान दर आहदर प्रकाशित एक इंच इंटरनेशनल सीरीज के आगर बात करें, इंटरनेशनल सीरीज जो है, आपको बता दू कि अंतरराश्टियु मानचित्र समिती, सबको सागत करते हैं हमारे चैनल में जितने प्रफेसर जुड़े हैं, स्टुडियन जुड़े हैं, आपको एक गोड नीज है, मैंने उस नीज क वीडियो लाओंगा, उससे पहले हम नहीं बताओंगा, और उसका भ्यूडू हम जुरूर लाएंगे, अंतरराश्टियु सिंखला जो है, बैसिकली इंटरनेशनल सीरीज के बारे में आपको हम बताएंगे, यहाँ पर इंटरनेशनल सीरीज जो है, वो अंतरराश्टियु स सिंखला जो है, इंटरनेशनल सेंटर है, यहाँ पर उनके तरह प्रकाशित किया गया था, यह गुनुपाद बराबर वान मिल अनका मापनी थे, और साट डिगरी उत्तरी अक्षांग से, साट डिगरी दक्षिनी अक्षांग के मध्ध स्तीब थे, और चाट डिगरी अक्ष करवाय था, यह theoretical थोड़ा याद रखेंगे, जिन लोग net exam दे रहे हैं, उनके लिए काफी लाब दैग होगी, और जिन लोग UG के exam देते हैं, कई सारा diagram बनाना होता है, मैंने वो session भी लाओंगा, क्योंकि पहले session हमने चैनल में आज, टोपो सिट को हमने सुरू किये, तो प अंसार बायू नविक जो चार्ट से जो बना है, यह basically IACO, अंतरराष्ट्य सिविल बिमानन जो संहस्तान है, इस ते बनी हुई है, यार फोटोग्राभी, जैसे उपर से हवाई जावाद, हवाई जावाद से फोटो खीजा गया, और उसमें से map बनाए गया, तो इसमें दे मानचित्र के मापनी छोटे होते हैं, और इन मानचित्र के गाओ, कस्वे, और सिटी, इसमें भोगलिक जानकरिया जो है, बहुत पहमाने पर देखने को मिलती है, इस परकार मानचित्र भी है, और राज्य मानचित्र या स्केड मैप जो है, basically topographical map series में, modern series style topo map बोला जाता है या इसके मापनी के उनुशार भारती स्तलाक्रिती मानचित्र जो है, अलाग-अलाग scale का यहाँ पे देखने को मिलती है, एक उनुपाद बराबर 250 लाग, आपका जो topo sheet के जो series है, और numbering है, वो सारी चीज़ के बारे में आपके सामने आभी हम रखेंगे, और जो important होने वा कि भारत के कहां कौन से एरिया का numbering है, वो सीधा detail आपको हम बताएंगे, हमारे साथ एक एक चीज आच्छा से समझे, suppose number of indexing map जो है, 53 है माल लिजे, इसमें million seed में number of division 136 माल लिजे किया गया है, तो यहाँ पे scales in degree में आगर देखें, आगर chart degree into chart degree का longitude, देशांतर का जो आग करें, मैं इसका detail दिखाऊंगा, और यहाँ पे one inch is equal to 16 mile और one inch is equal to 10 kilometer आएगा, तो कि contour interval यहाँ पे 500 feet का contour interval में आप यहाँ पे grading कर रहा हैं यहाँ तो 53 by C, क्योंकि जो code है मैं थोड़े सी आगे वाला slide दिखाऊंगा, यह जो आपको पूरे भारत को जो भाग में बाटा गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सरा भागों में बाटा गया है, numbering को किया गया है, मैं आपको आप बीए के भी दर्ती हो, तो इसलिए आपको मैं preliminary चीज को दिखाते हुए बता रहा हूँ, कि यह जो आपको quotation पूरे भारत को भाग किया गया है, यह जो घाक किया ग है, ठीक है, तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी और पीछे जाओंगा, ऐसे जो code है, यहाँ के जो code है, यह भारत की मानचीत्र जब इसको ऐसे ऐसे degree में हम लोग बटाएंगे, उसके यहाँ पे degree में convert, उसके detail हम यहाँ पे बता रहा हैं, कि यह जो quotation है, यहाँ माल लिजे एक ह है, आपका 53 माल लिजे, किसी जगा का 53 quotation है, और उहाँ के 53 को फिर कितने भग में divide किया गया है, आप count कर लिजे, एक, दो, तीन, चार, इधर चार, और इधर चार, तल चार चार कितना हो गया, 16 हो गया, 16 division हुआ, अर्थात में numbering का जो है, 8 seat cover area, equal 1 degree into 1 degree, मतलब 1 degree के देसंतर 1 degree, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह जो देसंतर के लाइन है, यह बिसिकली देसंतर के लाइन है, मैं देखाऊंगा आपको detail, और भी detail देखाऊंगा, यह जो 1 by 1 degree में, इसमें क्या हुआ, 1 degree by 1 degree, एज को फिर सीट जो है, equal 1 degree into 1 degree, यहाँ पर आगर माल लिजे, 73 है, 74 degree आगा, 1 degree by 1 degree में, इसमें divide किया, 1, 2, 3, 4, डिगरी हो जाएगा, 1, 2, 3, 4, तो 73 यहाँ पर है, 73 के बाद 4, 5, 6, 7, 8 आजाएगा, यहाँ पर कितना आजाएगा, 78 डिगरी आजाएगा, इसका मैं detail आपको मैं दिखा रहा हूँ, और उसके बाद 53 को फिर जो भाग किया गया A, B, C, D करके, E, F, G, H करके, इसका detail मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह इसको division किया गया है, क्योंकि यहाँ पर देखिए, topo seat आगर माल लिजे इसका, जो series के map है, 1 degree by 1 degree है, तो माल लिजे 53, आपका यहाँ पर 53 by, जो A है, आपका 1 by 1, आपका E, आपका I, आपका A, आपक A, जो है, यह equal है, 1 by 1, इधर भी 1, इधर भी 1, और यह जो seed है, 73 A, और इसके बाद हम जब इसका detail में जाएंगे, topo seat के, और उसको मैं, यह जो भी seed जब दिखाऊंगा, और आपको clear हो जाएगा, आप देखिए, यह जो 1 degree है, 53 के, 1 degree into 1 degree, माल लिजे 73, आपका numbering है, इसका age कौन सा है, age, इसका age कौन सा है, यह वाला है, age वाला भाग, ठीक है, यह जो age वाला भाग, इसको फिर हम क्या किये, फिर 16 भाग में divide किये, तो यह कैसे हो रहा है, degree वाला counting आपको मैं बताऊंगा, पहले आपी grit को समझे, theory आपको मैं बताऊंगा, कि किस तरह आया, calculation, यह जो यह 16 भाग का कैसे हुआ, कैसे हम कीए, उख हम बता रहा है, यहां पर देखिए, map scale को देखिए, एक उनुपाद बढ़ाबर दो लाघ पचास हजा ल लिखा है, लिखा है की नहीं लिखा है, यह basically क्या हो रही यहाँ यहाँ पे, जो 1 डेग्री इंटो 1 डेग्री, यह basically जो 1 बाई डिगरी की कोड़ेशन है यह हम जो भी हाँ पे 16 डिविशन कर रहे हैं एक दो तीन चार करके इदने सारे डिविशन है तो यहाँ पे कितना कितना मिनिट आएगा 15 मिनिट बाई 15 मिनिट आएगा क्योंकि टोटाल 15 चारे कितना होता है साड होता है साड मतलब एक डिगरी होता है तो यहाँ पे एक डिगरी जो है और इहां का हो जाएगा 15 to 15 मिनिट और थाथ एक डिगरी को हम यहाँ पे जब 16 भग में डिवाइट कर रहे हैं यह जो एरिया है यह एरिया वान बाई वान है आप धैन से समझे यह एरिया कितना है one by one one degree by one degree अभी ये one degree को सोला भाग में बाटेंगे ये आन डिग्री को हम बाट रहा है ऐसे करके सोला भाग में तो हमारा एक एक बॉक्स कितना कितना आएगा बताओ भाई जल्दी तो 15 मिनिट करके आएगा clear तो यहां पे यह जो बड़े में मैं जूम करके दिखा रहा हूं तो यहां पे देखिए कि यहां पे जो है आपका 15 इंटू 15 मिनिट आ रहा है बेसिकली यह वाला जब देख लेंगे तो आपको और सारी चीज विशन क्लियर हो जाएगा देखिए यहां पे जो आपने नमबरिंग 14 जो 16 हमने डिविशन किया वो 16 डिविशन जो है यहां पे देखिए आपका माल लिजे यह 93 डिगरी दिख रहा है यहां पे 93 डिगरी से एक डिगरी तो कितना हो गया 94 डिगरी यह टोटाल कितना है आपका एक डिगरी का अंतराल दिख रहा है कि नहीं यह जो है ट ऐखते लोटालों ते श्रीनीशा और यहां फटक्रण सस्क्टरब नितु से टोटाल यहां मिनुट का स्ट करेंड कि मिनिट का राहें हैं तो यहां फे taras IU धूटाल किइना मिनीट का डिफरेंट्स है किदना मुनिट deployed difference है. तो यहां पर यह जो चीज है, ऐसे करके हमारे पूरे भारत का जो टॉपो सीट मैब है, उसको numbering किया गया है. It is very important for purpose of the internal series. There are the map scale 1 is to 10 million and consider the base map and map is called the million series and the number of seats in the India base and number of the segment, such as example seat आपका यहां पर 53 जो भी as it is, किसी भी number अगर लेते हैं, suppose 79 codes, 79 is constant of the further discussion extension of the 240 degree north and 280 north and from the 900 is to 940 is. तो basically यहां पर मैंने आपको यह बताया कि जो code है basically numbering आ रहा है आपका वो इस तरह generate हो रही है और इस तरह जो generate हो रही है, इसको मैंने आपको आगर मैं बताओ, कि मापग माल लिजे एक गनुपाद बरबर आपका 10 लाग है या 1 million हो रही है, चार बाई चार डिगरी आ रही है तो यहां पर आपका अगर वो समुच्च रखा, यहां पर जो आपका जो numbering है वो धिरे-धिरे चार इंटू चार से 1 इंटू 1 में आ जाएगा 1 इंटू 1 से 30 minute by 30 minute में आ जाएगा, 30 minute से आपका 15 minute by 15 minute में आ जाएगा और आपको scale जो है यहां पर अलाग-अलाग होते रहेगा, तो यहां पर numbering के लिए मैं फिर से एक पर दिखा रहा हूँ कि numbering basically आ कहा रहा से है कि भारत को मूल भाग में जो divide किया गया grading system में, यहां पर आप देख सकते हैं यह जो map है, यह बंगाल के खाड़ी है और यह आपका पूरा mapping है भारत में जो कभार हो रहा है यह जो seed है, इंडिया कभार होती है यह सारी nearest जो cutting बाला portion है आप देख सकते हैं 42, 43, 460 यह जो series दिख रहा है आपको यह जो numbering है यह भारत को इदने भाग में बाटा गया है अभी एक भाग जैसे माल लिजी suppose example 53 number को हम लेते हैं तो 53 number को हम degree basically यहाँ पर one into one degree यहाँ पर ले हैं और चार-चारे 16 भाग में divide किया जिसका हमने नाम दे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P clear ऐसे ही नाम रहता है अलाग नहीं नाम देना है अभी इसी 16 भाग का किसी एक भाग को हमने क्या किये फिर चार-चार में 16 भाग किये और था तो मिनिट आ जाएगा 15-15 मिनिट का आ जाएगा जो कि हमने यहाँ पर बता रहा है यह कि यह जो भाग है आप एक एक भाग जो है पंड़ा-पंड़ा मिनिट का आएगा और हम आगे बढ़ते हैं जो आपको मैंने यह वाला जब मानचीतर आपको दिखाऊंगा अगर डाउट में हो यह थोड़ा धैन से देखे हमारे भारत को इस तरह आपको डिठे के सबिंह्ub कि यहां यहां पर जब उन्हें को आपको मैं सी हम आइप अगर वान इस थोफिप्टी थाॉजंड वाला मेव रहे है यहाँ पे 72 डिग्री देसंटर है और यहाँ पे कितना है 73 डिग्री देसंटर है तो देसंटर में कितना भिन्नता पाया गया भाई एक डिग्री पाया गया है तो एक डिग्री को हम कितना भाग में बाटे है हम 4-4 में बाटे है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब हम 4-4 मे में आ जाएगा क्या हो जाएगा वो मिनिट में यहां पर आ जाएगा यह चीज आपको ध्यान में रखेंगे काफी प्रैक्टिस कर लेंगे चलिए सम बहुत इंपॉर्डेंट फैक्ट है जो आपको याद रखना है यह जो है सरकम्टन्स अफ दा आर्थ इस लागवाग फोर्टी थाउजन किलोमीटर है अप्रॉक्स और सब्सक्राइब दिवाइड फ्री सिक्स्टी डिग्री बाई इमजिनरी लाइन इसको याद रखेगा जीके में पूछेंगे वेन वी मूफ दा नॉर्थ और साउथ और इस्ट और वेस्ट डिस्टेंग्स और ट्रावल अट इक्विटर लाइफ चैट कर सकते हैं मैंने लाइफ चैट का आफ्टर क्लास में मैं देखूंगा क्योंकि कॉंटिनुमस ली चल रहा है बर बर करें तो 30.83 मीटर है मैं क्योंकि बहुत सारा इंटर्फिडिशन करना है अभी हमारे शाथ बने रहेंगे टोपोसीट रीडिंग के अगर बात करें यह आप देख रहा है टोपोसीट अब जब आपना मानचीत्र देखेंगे तो आपके कॉलेज में होगी जिस तरह मैप आप सामने देखते हो मैं इस तरह ऑनलाइन में आपके सामने दिखा रहा हूं अपने मोबाइल स्कीन पर डिस्प्ले क्वालिटी को एजडी कर ले तकि आच्छा दिखेगा तो पोसीट रीडिंग में यहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारा कलर दिख रहा है माल लीजे हम क फड़ा सा डिटेल जानते हैं कि आक्चुली यह क्या है और एक किस तरह इसमें दिखता है तो सबसे पहले मैं यहां पर अपना एक मैप में यहां पर ओपन कर लूँगा जो आपको टोपोसीट मानचितर है सिदा उस टोपोसीट मानचितर से हर एक चीज के बारे में पढ़ता है क्या लिखना पढ़ता है इस सब आपके सामने मैंने राग रहा हूं और इसमें आपका बेसिकली जो इंटर्पुटिरशन करना है स्केल आपका मापनी आपका उच्चवाच, आपका वेजीटेशन, नचरल वेजीटेशन, ठीक है यहां पर मैंने आपको हार एक चीज को detail बताऊंगा, इसने मैं पहले ही, इसको मैं पहले ही आपके दिखा दे रहा हूँ, क्या-क्या हम बताऊंगा कि किस तरह देखते हैं, क्या होता है contour, क्या होता है vegetation, क्या होता है मापनी, scale relief, vegetation, drainage, human settlement, आपका irrigation, occupation, infrastructure, pilgrim, tourism, इस सारी चीज को हम यहाँ पे देखेंगे, और कहाँ पे हम देखते हैं, किस तरह analysis करते हैं, उसके बारे में थोड़ा जानकरी आपको दूँगा, देखिए सिधा आप लेके चलेंगे, आपको हमारे एक मानचीतर पर, ताकि आपको clear देखे, और आच्छा से देखे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, टॉपो सीट मैप के जो symbol है, यह symbol से पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे थोड़ी सी time ले रहा है, एक map मैं open करूंगा, ताकि आपको आच्छा से दिखे, एक map मैं आपके सामने लाऊंगा, आपके सामने सापोच यह मानचीतर है, जो है map थोड़ी सी time ले रहा है, बहुत ही high quality के map है, कि देखिए, यह आगया है, मेरे क्याल से, यह आगया है, यह है मानचीतर आपके सामने नया सीरिज का map इस तरह दिखेगा, मेरा आवाज किलियार सुनाई दे रही है, आपको यहाँ पे किलियार सुनाई दे रही की नहीं, एक बार थोड़ी सी आप रिबलाई देंगे, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ, ओके, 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 वेल कम टू आल, यह मानचीतर आपको दिखाई दे रही है, यह मानचीतर आपको दिखाई दे रही है, आपको सारी चीज आप इस दिडियल आभी बताऊंगा, जो मैंने बार-बार आपको बता रहा है थे, वो ग्रीट बारे में यह देखिए आपका जो ग्रीड डिविशन अभी नया सीरीज का जो मैप है ओपन सीरीज एकदम कारेंड मैप जो आपको मैंने बता दिया कैसे आप डाउनलोड कर सकते इस मैप को तो यहां पर देखिए सबसे पहले यह आपका भारत आपका लिखा है देखिए ओप 45 D by 7 इस तरह लिखा गया है मैंने लिखने का उस ताइम मैंने शुरू में आपको बताया तब फिर भी यहां पर आपको दिखा रहा हूं यह सीरीज के जो 45 के D सीरीज है D सीरीज को जब हम डिवाइट किये तो D सीरीज का जो एक सीरीज है जो 7 नमर है और उसमें आपका क्य क्या क्या आ रहा है वह आपको दिखा रहा हूं सब से पहले हिस मान्सीत्र का हम जब देखते हैं तो इस मान्सीत्र कोन मनाते हैं कि सार्वव इंडिया यहां पर देख्य हैं मैं सारी चीज डिटेल आपको बताऊंगा बहुत सरे सिंबल दिख रहा है हमारे नजर के सामने बहुत सरे यहां पर आपका रंग दिख रहा है बे रंग की कई सारा लाइन दिखने को मिल रही है और यहां पर दिख रहा है आपको यह जो है यहां पर दिख रहा है है आपका मापनी यहां पर लिखा है यह गुनुपात बराबर पचास हजार किसमें लिखा है किलोमेटर में लिखा है तो मेरे स्टूडे ने बताओ एक किलेमीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होते हैं तुरंत कमेंट करो एक किलेमीटर बराबर कितना सेंटीमीटर हां एक लाग सेंटीमीटर तो यहां पर देखो यहां पर हम एक उनुपाद बराबर पचास हजार जो की यह जो है आपका बराबर दो समी बराबर एक किलेमीट एक है यहां पहल कि यहां पहल देंगे तो यहां पे आपका दो सेंटीमेटर आएगा तो यहां पर जो area है यह जो दिग रहा है आप पूरे मानचित्र दिग रहा है अब ही आपको मैं यह एक चीज detail बताऊंगा ताकि आप किसी भी धरातल यह मानचित्र देखने के बाद आप confusion में नहीं जाएंगे सबसे पहले यह मानचित्र जो है यह कहा का है आपको यहाँ पे लिखा रहता है यह देखिए जहाँ पे मानचित्र का नमबर लिखा है 45 डीवाई 7 जहाँ पे मैंने हाथ गोला कर रहा हूं यह जो area में आपको लिखा है देखिए बंसाई का था गुजरात के map है तो यहाँ पे ये B लिखा है, ये C लिखा है, ये उपर में D लिखा है, E लिखा है, देखिए आच्छा से धायन से देखिए इसको, एक ग्रीडिंग किया गया है, देखिए A ग्रीट, B ग्रीट, C ग्रीट, D ग्रीट, E ग्रीट और A ग्रीट, हार ग्रीट के बारे में हम आपको बताएंगे ये जो grid है ए कितना degree वहाई कितना degree मेर दिए न को मिल रही है सेबीटी टो डिगरी 15 मीनिट देशंतर से लेके आपका यहां पर दहुत रहा है свидis अ कि पहले हम देख लेते हैं तर फुरी में Pacific कि कितना देसंतर है 72 degree 15 minute से लेके पूरे map का जो है दिसंतर 72 degree 30 minute देखिए और थाथ 72 degree 30 से लेके 15 से लेके 30 और थाथ 15 minute का difference है टोटल मैप का दिसंतर का जो difference है 15 minute का difference है और यहाँ पर अगर देखे तो यह जो मैप है यह जो मैप आपको grid जो दिख रहा है 72 degree पंडर से लेके 72 degree आपका 30 minute देखो लिखा है यहाँ पर corner में लेखो corner में अच्छा से जूम करो यह देखो मैं और भी जूम कर लेता हूं ताकि आपको और भी clear देखे थोड़ी सी जूम में क्या है आपको थोड़ी 2-4 सेकेंड का वो होगी फैड होगी फिर उसके बाद आपको clear दिखेगा कि actually जो देशंतर है वो कितना degree से कितना degree और किसमें कितना degree कोटिशन डिवाइट किया गया है ग्रीडिंग किया गया है वो चीज सबसे पहले आपके समझना होगा यह देखिए मैंने जूम कर लिया हूँ आपको दिखा रहू हूं मैं जो extension है यह देखिए लिखा है corner में 72 degree 30 minute यहाँ पे लिखा है और 24 degree 30 minute यह आपका क्या है अक्छां यह वाला जो line है देखांतर ठीक है यहाँ पर आप समझ गया है कि 72 degree 30 और इधार जो है 72 degree 15 काफी जो है 15 minute का अंतराल है यहाँ पे आपको मैप में देखने को मिल रहे हैं 72 degree 15 दिख रहा है तो और इधार आपका क्या है आपका अक्छांग दिख रहा है यह आप clear हो गया है कि sir map के corner में देशांतर अरक्षांज जो है वो लिखा रहता है और उसके बाद हर एक जो greed है यहाँ पर यह देखो लिखा है 24 degree 30 के बाद यहाँ पर आपका आगया जो second का division आ रहा है यहाँ पर एक division फिर हम यहाँ पर division यह जितना greed है सब numbering किया गया है इस सब लिखा है दूसर उसके बाद आपने मानचीत्र में क्या नदी है की नहीं है वो कैसे पता चलेगा कि इस map में नदी है की नहीं है तो पहले मैं जलासाई के बारे में थोड़ा सा चर्चा करूंगा काफी important topic है जो मैंने बताया जो जो topic आपको मैं बताऊंगा कि जलासाई है माल लिख धराचल मानचीत्र को आपको interpretation करना है जो mapping techniques का मैं आलाग वीडियो लाऊंगा क्योंकि उसमें advanced class होगी कि कैसे हम rugged need index बना सकते है कैसे relative relief बना जा सकता है कैसे हम high analysis जो है उसके आलाग-आला class होगी आज इस class में basically जो धरातलिय मानचीत्र है उसके बारे में आपको पहले knowledge होना है कि क् दिग रहा है और हम क्या-क्या चीज लिख सकते है point wise हम explain कर सकते है कि यह चीज है इसके बारे में यह लिखा जाता है तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो है खुछ window color के chain symbol दिग रहे हैं यहाँ पी ज़े जलासा है और यहाँ पे जो हैj नदी देखने को मिल रही है il इहां पे देखी यहां पे प्लु कलर्ट के यहां पर क्याइं प्लु कश। और वो बेसिकली वो भी नाला है और नदी है तो यहाँ पर आपको मैप देखने में पैचान में दिक्कत नहीं होगी एक एक थोड़ा सा आपको परिचाय करा देता हूँ इस मैप के बारे में यहाँ पर बहुत सरा जगा में आप देखेंगे कि ब्राउन कलर के लाइन दिख है यह देखें ब्राउन कलर के जिए जिना इसे घुमते हुए यहां पर कि मैं मायुश कर लाहूं कर रहा हो यह ऋए बिसेकली समूच्च है ने लग जयता है या समाल उच्छा वाला जो रेखा अर्था कंटूर Лाइन कहा जाता है उसको क्या कहा जाता है कांटूर लाहिन कहा जाता है और यहाँ पर गृण कर दिग रहा है बहुत सरे जगह पर यहां पर यि यहक कलर दिग रहा है बहुत बहुत जल्स बोलूंगा पिला कलर जो दिग रही है यह वैसिकली खेती हो रही है क्रिसी प्रदेश है यहां पर देख सकते हैं बहुत सरा जगह में पिला कलर दिग रहा है यह बेसिकली आपका क्रिसी हो रही है दूसरा चीज है यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर दिग रहा है वाइड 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 जहां पर फेलो लैंट और साथ क्रिसी नहीं हो रही है इस पकर सिंबल है बहुत सरा और भी सिंबल है तो आपको मैं सिधा सिंबल पर ले जाओंगा और यहां पे इस मांचित्र में बहुत सरा special features भी दिखता है मैं उनके लिए अलग session रखूंगा क्योंकि एक session में सब चीजए बताना मुस्किल होते हैं कही पे जलप्रपात दिख रहे हैं कही पर सिडिनुमा ढाल दिख रही है कि भी आ करके घाटी रही है कि यह जो जगा है यहां पे धाल बन रही है और तद यहां पे हम देख सकते हैं कि एक वककर के देंड राइटिंग जो जल के धरतली रूब है यहां पर अलग अलग दिसा में ऐसे पानी नदी जो है उचाई जगा से बहारी दिसा में जा रही है तो यहां पर हो सकता एक डोम स्टॉक्चर के दिखा है लिखा है 950 552 यहां पर कुछ-कुछ नॉमबर रहा है यह विसिकली स समुच्च रखा के मान है और तथा कितना मिटर हमारा सी लेवल से वो ऊंचाई है वह वीज-बीज में लिखा है आपके मान्staw में 400 है 700 लिखा मतलब है कि उस समुच्च रखा के मान है और कई जगह में मान लिखा नहीं है तो आपको कैल्कुलेट कर लेना है कि एक आंतराल 20M को दिखने के कहां से मिलेगी वो मैं आपको थोड़ी सी यहाँ पे जूम करके दिखाऊंगा कि ताकि आप समुझे रखा कि मान को आराम से पता कर सकते हैं और देख सकते हैं कि समुझे रखा कि मान कहाँ पे आपको देखने को मिलेगी यह देखिए यह मानचित्र मैं काफी ज्यादा जूम कर लिया हूँ आपको थोड़ी सी अच्छा से समझाने के लिए यह देखी लिखा है 591 अर्था देए यहां के सार्वस चे उचा जगा है जिसका उचाई है सी लेवेल से 591, 591 मिटर उचाई है यहां पे लिखा है 222 अर्था यहां पे उचाई जो है कम है यहां पे उचाई ज्यादा है धाल किस तरव होगी इधार का ढाल इधार होगी क्लिया तो यह इस तरह जो है मैंने छोड़े-छोड़े चीज है जो आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं यहां पर लिखा है 592 और यहां के जो स्पोर्ट हाइड है सर्वच्च जो समुच्च रेखा के मान है वो 592 है मतलब यहां का उचाई पास आपका 592 मीटार अब इधार के देखो कॉंटूर नहीं है मतलब यहां के उचाई जो है 222 के वरावर 200 के वरावर तो इसका अंतराल देखिए लाग भाग 300 मीटार के इस तरह ढाल देखने को मिल रही है और ताथ यह जगा उचा है यह जगा निचा है यहां पे बहुत सारा नाम लिखा है जगा के नाम गाओं के नाम यह सारी चीद जो है आपको देखने से पता चलेगा कि गाओं कहां पे है देखिए रेड रेट कलर के डॉट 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 गोल गोल ऐसे ऐसे देखने को मिल रही है बहुत सारा जगा में मैंने आपके सामने किसी प्रकार के समस्था नहीं आएगी और इस बांचित्र के बारे में खास जो है मैंने यहां पे कुछ बाते जो था मैं नहीं बोला हूँ लेकिन अभी उसके बाद अभी मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या इसमें सिंबल रहता है और उस सिंबल को हम किस तरह यहां पे देखते हैं सिदा हम उस चीजों में आपके समने रखना चाहता हूँ यहां पे आप देखिए जो सिंबल है आप यहां पे देख सकते हैं कि आपके समने मैंने conventional sign बोला जाता है यहाँ पर 1, 2, 3, 4 करके लिखा है देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर आपको यह जो map का सारी symbol को बताऊंगा काफी यह important है और काफी यह इसको याद रखने का प्रयास करेंगे ताकि आपको इस map के interpretation करने के लिए काफी आशान होगी और बहुती easily आप इसको interpret कर सकते हैं देखिए पहला number पहला number जो मानचितन में इस तरह दिखता है rate color में दिखता है मैं इसका color भी दिखाऊंगा ताकि आप इसमें confusion नहीं होगे यह rate color में दिखता है और यह basically metallic road है पकी सडग है आपका इस तरह दिखता है जहां पे black color भी दिखते हैं उहां पे आपका unmetall होते हैं और थदो पाक्की सडग नहीं है इस तरह number 3 में इस तरह इसकी उपर आड लिखा होता है number 3 में आपको जो है यह है आपका पाक्की सडग या आपका मिल पात्थर या milestone से बनी हुई है इस तरह जो है dotted line number 4 में जो दिख रहे हैं आपको यह जो है यह जो symbol जब देखने को मिलती है यह आपका काच्ची सडग होते हैं ठीक है काच्चा वाला जो है मिट्टी वाला जो सडग है आप देख सकते हैं यह जो दिख रहे हैं आपना number 5 में यह बेसिकली होता है आपका कम संपूर्ण काच्ची सडग है मतला संपूर्ण पूरा काच्ची सडग नहीं है यह जो छा number आपको दिख रहे हैं यह वाला symbol जो है यह बेसिकली है आपका काच्ची सडग और पूल है ब्रीज, ब्रीज है, हिंदी में आपको इंडेक्स नहीं मिलेगी, इसलिए मैंने हिंदी में बता रहा हूँ, इंगलीज में आपको मांचित्न में लिखा रहेगा, लेकिन हिंदी में नहीं लिखा रहेगा, साथ नमबर जो दिग रहा है, सिंगल ब्लाक कलर के लाइन, सिंगल जगा में जाने के लिए जो दर्रे जो एरिया होते हैं वो एरिया को बुला जाता है यह ना नंबर वाला देख सकते हैं ना नंबर को बुला जाता है पूल दस नंबर जो है यहां पे देख सकते हैं इसको बुला जाता है पोत घाट आपका गैरा नंबर जो है गैरा नंबर व बुल आजयता है Wooze VIA बोला जाता है Woozeव बनायज हाथ है 13 नंबर में जो दिग रहा यहां पर 13 नंबर में इहां पर है। फोट तेरा में 14 नंबर में आप देख सकते हैं यहाँ पर 14 नंबर में जो आपका दिग्रए ऐसे करके ब्लाक कलर के लाईन और एरो यह बिसिकली water bodies आ गया है यहाँ पर 14 नंबर में बिसिकली सरीता पाड या steam body है नाली है steam body पर दोड़ाइन के रिवार के तरह जब दिखता है यह जो 15 नंबर जो है 15 नंबर में इसको बोला जाता है आपका अपरी भसित सरीता बोला जाता है और यहां पे नदी में सुख जाना पत्थर आना रेद रहना बालू को ना रहना इस तरह जो होते हैं और 16 नंबर में जो दि दिख रहे हैं इस तरह जो सिंबल है 19 नंबर में दिख रहे हैं अर्थत पानी है ओहां पर पानी नहीं है सुगने वाला डैम है सुगने वाला तलाव है इसने सारे जो है मैं आगे आपको बता रहा हूँ सारी चीछ जैसे आपका दोस दे लेके 19 जो फीट बिसीकली यहां प आपका 21 नंबर यह आपका नदी के आसपास वाला चेतर यह आपका देखिए 22 नंबर यह वैसीकली आपका सईले या जहां पर नदी कनेक्ट होती है एक दूसरे नदी में आके मिल रही है तो वहां इस जगह में इस तरह सिंबल का इस्तेमाल किया जाता है दल्दली है मान ल तता इस नंबर कुआ यह जो दिग रहा है यह वाला सिंबल दिग रहे हैं यह कुए के सिंबल होते हैं मालो इस तरह गोला टाइब लगाए हुआ है और इस तरह आपका 29 और 30 वाला जो सिंबल है काफी इंपॉर्टेंट वाला को मैं बता रहा हूं ज़्यादा ता जो देखने को मिलेगा तो यहां पर यह जो 30 नंबर जो है जल जुकते होते हैं ब्लू कलर होते हैं मैं उसको फिर से मैप में ले जाओंगा आपको यह होते हैं कि ब्लू कलर दिग रहा है तो जल जुकते हैं ब्लू कलर नहीं दिग रहा है तो मतलब वो सूख जाते है सामर्सीजिन में यहां पर टियुक्त सीम्हां तो दिग रहा होते हैं So चल रही है तो वह इस तरह सिंबल प्रेजेंटेशन दिया जाता है फॉट्टी टू में टेलीग्राफ लाइन ये जो है फॉट्टी टू जब आपका बीए सेनल के लाइन या कुछ भी लाइन प्रेजेंट करा जा रहा है धरातल मानचित्र में क्योंकि धरातल की ऊपर देखन पतियां है प्रिशी छेत्रे हैं वो सारी चीज जो है अलग-अलग सिंबल में आपको इस तरह प्रेजेंट किया जाता है जैसे कि 51 मैं सब बोलूंगा तो टाइम जदे जाएगा यहाँ पे नेक्स लाइड में जो 51 है यहाँ पे कुछ भी है यहाँ पे देख सकते हैं यह ज सीपोड एरिया और एक में इंपड़न चीज है यसे ट्रैंगिल से में लिखा रहता है बेंचमार्क 200 200 ऐसा टाइब लिखा रहता है समुझ चे रखा के मान यह जो है special features आपके समने दिख रहा है पहाडिया है कि नहीं आपका जाडिया है कि नहीं बड़े बिच्च है कि नह जो कि आपको याद रखना है यह सारी आपका इंडेक्स को जो मैंने यहां पर नम्मरिंग किया और उसके समने कुछ-कुछ आपको मैंने बताया क्योंकि बहुत सारा नमर है आप बोर हो जाओगे सुनते-सुनते तो यह आपका मैप में अल्रेड़ी आपका interpretation जब आप परिक्षा में जो पूछा जाएगा वो आपको क्या-क्या पूछेंगे जो graduation में है और उसके लिए अलाग-अलाग पेसल मान चित्र भी बनाना है जैसे कि serial profile बनाना है कैसे वह भी मैंने another video class में बताऊंगा serial profile आपका average slope आपका slope analysis यह सारी चीज़ जो है आपका diagram में है ताकि इसको भी आपको सीगना होगा देखिए इसमें आपको परिक्षा में आ सकता है कि उच्चवाच के बारे में बताईए scale के बारे में बताईए या नदी के बारे में बताईए माना अधिवास के बारे में बताईए या infrastructure के बारे में बताईए tourism के बारे में बताईए तो यहा कर गाटी और यह सारी चीज़ जो है उहां पर मैंने एले राइस करूंगा एभरे स्लोप क्या है आपका रिलेटिव रिलिप क्या से बनता है तो वो सीधा आपका टोपोशिट के डिटेल जानकारिया जब होगी तो उसमें हम उसको बताएंगे और यहां पर मैं एक बार आपक सकते हैं और यहां पर आपने कॉलेज में भी लैब में भी होगी मानचीत्र यह मानचीत्र के बारे में थोड़ी सी आपका जो परिक्षा में पूछेंगे जिन लोग वी यूजी में हैं और उहां से कुछ मतलब किस तरह हम तुरंद पता चले और लिगने के थोड़ी सी बताऊंगा तो यहां पर में चीज है कि हम जब आपको सावे साइथ में दो एक एक जम्पल देके आपको बता पाऊंगा क्योंकि मैंने इस से रिलेटेट क्या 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 कोश्चिन पूछ सकते हैं आपको वह भी आपको मैंने बताऊंगो क्या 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 कि आपको कुछ सकते हैं वह चीज भी आपको मैं बताऊंगा जैसे माल लीजी यह जो आपका मैप देख रहा हैं यहां पर थोड़ी सी मैं बढ़ा कर लूँगा ताकि आपको भी दिखने में आसानी होगी क्योंकि यह आनलाइन में हो रही हैं सारी चीज मैं आपको फिजिकली मांचीत्र नहीं देखा रहा हूँ अपने मुबाइल फूर में आप देख सकते हैं इसको अच्छा से आप देखे यह जो मांचीत्र हैं यहाँ पर देखिए सपोज मैं इस एरिया को बारे में बता रहा हूँ कि यह जो area case type है और यहाँ पर क्या हो रही है देखिए यहाँ पर जो है मुझे लग रहा है यह जो नदी है यहाँ पर देखिए कि एक नदी है और इस नदी में आपका जल दिख रहे हैं और यहाँ पर बहुत सारे black color के नाली जो की इस छेत्र का जलासा है और नानान गाउं चेत्र से यह जूड़ी हुई है और यहाँ पर देखिए घार भी दिख रहे है लाल लाल कलर के जो है आपका बॉक्स दिखने को मिल रही है और साते के शाद यहाँ पर क्रिसी हो रही है उदना ज्यादा जंगल यहाँ पर नहीं है क्योंकि green area नहीं है clear और यहाँ पर जो ग समुख्य रखा के बारे में आप बताएंगे तो क्या-क्या बात आपको बोलना होगा कि समुख्य रखा के जो भू सता के जो भहुति का प्रीतिया जैसे परबत पठार घाटी मौज़ां कटक यह जो है और उसमें आपका किसी भी स्तला कृति के मांचित्र में प्रदर्शि spot height देखने को मिल रही है यह आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सरे लिखा है hill का नाम लिखा है और उचा जो है 500 मिटर उचा है तो मतलब हम लोग क्या जानता है भूगोल वाले कि जब 1,500 मिटर से 200 मिटर से उचा जगा हो रही है तो पठर प्रदेश हो गया और जहां पर हम उचा ही देखेंगे सौ आपका पचास लिखा है सौ लिखा है मतलब वो मौईदान एरिया है तो अर्था यह जो पठर प्रदेश है यहाँ पर उचा ही देखने को मिल रहे है है जितना इदीन ड् ethics ए अध्यक्र पे उत्तर है पूतहरी पूरी भाग में उचाई भाग इतना है नीम्न भाग इतना है और इसमा चित्र में निम्न लेकित जो उच्चवाच वाल उधिक वाल जो प्रफाइल बना सकते हैं एक लॉंग प्रोफाइल बना सकते हैं जो मैंने निया क्लास में जो रहा है कमिंग क्लास में हम बताएंगे प्रोफाइल हम कैसे बनाएंगे तो हम एक उच्च बाज मानचीतर में दिखा सकते हैं कितना उचाई से कितना उचाई तक फेली हुई है तो हम यहां से बना सकते हैं एक जगा से दूजरे जगा तक लाइन खिचके उस लाइन से पेपर से रेडिंग लेके हम एक समुझ चे र मानचीतर के बारे में इसका नदी के बारे में आपको लिखना है जो भी आपके यह उस पुछूँगा कि माल लेजैंदी है तो नदी के पानी किधर से जा रहा है नदी के पानी के दिसा लिखना है कि यह नदी उत्तरी पुरी भाग से ग्रेशन पस्क्षिम जा रही joint कि ए पुझना हुई है समुझ्च रखा के मान समुझ्च रखा के मान जब देखोगे तो आपको पता चलेगा कि किधार उचाई ज़्यादा है किधार उचाई काम है और फानी किधार से किधार जा रही है clear जैसे कि मैं example के सर्व आपको दिखा रहा हूँ यह देखिए यहाँ पे नदी जो है आप देख सकते हैं यह वाला छेत्र में यहाँ पे लिखा है 438 लिखा है नदी यहाँ पे है लिखा है 240 अर्थात यहाँ के पानी इस तरफ जा रही है clear अर्थात यह जो सब पानी जो है यह ऐसा होते हुए आ रही है और यहाँ नदी में इधर से इधर यह देखे एरो भी होगा इधर उचाई जादा है तो इस तरह पानी जो है धिरे धिरे नीचे के और आ रही है और थात नीचे के उच्चवाज जो है कौम है यह देखिए नीचे के उच्चवाज कितना 182 इधार के उच्छे बाज कितना 199 यह सारी एरिया जो है इसका उचाई काउम है यहाँ पे देखने को मिल रही है और इधार के उचाई जो है वो ज़्यादा देखने को मिल रही है और थाद नदी के जो पानी के स्रोध देखिए यहाँ पे एरो देखिए उपर से नीचे के परभाव प्रणाली समझने के लिए उच्च बाच को देखना बहुत जरूरी होते हैं और मूल नदी के नाम दो चार लिखेंगे, नाली के नाम लिखेंगे, कुछ गाउं जहां से नदी के धाल है, माल लिजिए ज़्यादा कार्प है, उस जगा को हाइलाइट कीजिए, जैसे यहाँ पे जल अपका जमा हुआ है, और तद यहाँ पे कुछ डैम बनाये गया है, य तो इसमें इंटर्पेटिशन नहीं देखा, मैं देखके बता दिया, कि यहाँ पे डैम है, क्योंकि यहाँ पे पानी जम रहा है, भाई यह देखो, पानी जमा हुआ है, और यह डैम के पीछे देखिए, सुखा-सुखा है रिया, अर्थाद यहाँ पे एक डैम बनाये गया और जिसमें पानी भरा हुआ है, तो बेसिकली यहाँ पे सबसे मिचा वाला हिस्सा देखिए, 94 मिटा रियुचाई, अर्थाद यहाँ पे एक डैम होगी, चारत तरब से पानी आके यहाँ पे जम रही है, और यहाँ पे डैम होगी, तो जलासा के बारे में आप किसी भी मान मान चित्र को आप देख ले, समुच्य रखा को देख ले, धाल को देख ले, नदी को दिशा को देख ले, सिर्फ देखना नहीं है, लिगना भी है, मान चित्र में कौन सी दिशा से नदी, कौन सी दिशा पे जा रही है, मान चित्र का सबसे ज़्यादा नदी किस तरब है, स सारी चीज आपको लिखना होगा आप देखते देखते लिख डालेंगे क्लियर नेक्स जो है आपको मान लिजे बनस्पति के बारे में लिखना है अब ये मानचित्र में हमें बनस्पति के बारे में लिखना है तो इस मानचित्र को हम तो इस तरह आपको एक अनलाइसिस करना है, इस तरह आपको एक स्माड़ लिखना है, जो कि आपके पास मानले ये किताब भी नहीं है, आप इसको विडियो को सुन लिए, तो आप अराम से परिक्चा में पास हो जाएंगे और प्रैक्टिकेल में आपका जो ड्राइंग आता ह वो उसके बारे में मैं आलाग एक session class दूंगा basically interpretation के अगर बाद है कि हम इस मांचीत्र को बनस्पधि को कैसे बताएंगे कि इस एरिया के बारे में बनस्पधि के बारे में हमें क्या पता होगा क्या यह जीरिया में सदा बाहर बन है क्या यह जीरिया में बाद नहीं है केस क्रिसी हो रही है तो उसमें क्या पता चलेगा आपका कालार देखके पता चलेगा अगर यहाँ पर योलो कलर दिख रही है यहाँ पर क्रिसी हो रही है अगर यहाँ पर ग्रीन दिख रहे हैं यहाँ बनस्पति है और थात यह मांचीत्र में किसी भी हो रही ह बनस्पती भी हो रही है कौन से दिसा में हो रही है कौन से एरिया में हो रही है तो आपको देखो थोड़ी सी यहां पर देखो सब जगा के नाम लिखा है कहां पर खेती हो रही है और कहां पर खेती नहीं हो रही है कहां पर जंगल है कहां पर पहाड है वह आपका जगा के ना पर तुरूपर स६स्क्राइब लग सकते हैं इंहां पर अफे गहांगो Stitch berries Euro यहां पर दिखती हैं यह जय सकते हैं आ सब्सक्राइब ने तुम कुझा में गां। सुपन होसेटेलनेागर अलाक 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 अनलइस है वह एक विडियो फ्रूर्ट नहीं उसके अलाक विडियो में बनाँगा कि सेटलमेंट एब सब्सक्राइब तो यहां पे आपको जो अभराल मानचीत्र देखके आपको जो लिखना है कि अभराल मानचीत्र में आगर हम देखे कि इस मानचीत्र में settlement कहां पे होगी भाई जहां पे उच्च बाच काम होगी जहां पे उच्चाई काम है उहीं पे तो लोग रहेंगे जहां पे उच्चाई मिल रही हैं, rail sarak देगन को मिल रही हैं, मैंने बार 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 बोला, यहांपर आपको color index देख लेना, यह देखो index है मानचितर का, सारी index आपके सामने दिख रहा है, कि इसको हम क्या बोलते हैं? मैंने अल्रेडि बताया था, क्योंकि कि पूरा बताऊंगा बहुत सरे छोटे-छोटे सिंबल है, तो बहुत समझ जाएगा, इस सारी सिंबल यहां पर लिखा है, कि इसमें पानी है, कि इसमें पानी नहीं है, कि इसमें तालाब है, कि इसमें तालाब सुखा है, यह सारी इंडेक्स आपको लगाए हुआ है, तो यह सारी चीज देखते हुए आपको यह जो क्रिसी कार्जी जो है अग्रिकल्चर बरनसपदी को इस तरह लिखना है कहां पर क्रिसी हो रही है कहां पर क्रिसी नहीं हो रहे है कही पर एरिगेशन व्यवस्ता तो भाई एरिगेशन व्यवस्ता सेचाई कहां पे होगी जहां पे पानी रहेगी तो ब्लू कलर वाला सिंबल कहां पे दिग रहा है मानचित्र में ब्लू कलर वाला सिंबल जहां पे जहां पे दिग रहा है वहां पे पानी है और था दूसके चारव त लिखने को मिल रही है इस तरह लिखना है ताकि आप किसी भी मांचित्र देखके घबडाय मत आप आसानी से उसको हाल कर सकते हैं यह जी लिए आप लिख सकते हैं कि उस मांचित्र में कहां पर कृसी हो रही है और कहां पर नहीं हो रही है कहां पर बंजर भूमी है सफेदी मैं की दॉने टोरब पुरे एरिया जो है सैंड बार लिग डालो की नदी में सेंड बार देखने को मिल रही है नदी में पाथर देखने मिल रही है सारी। कट डालो फूल वाउश मिलेगी इसका स्पेसल diagram है मैं बार-बार बोलया के लोग सोच रहे कि सा diagram के बारे में नहीं बता रहा है अरे भाइ मानचित्र के बारे में तो अच्छे से जनो बाद में तो diagram बनाना सिखोगे तो इसलिए यह चीज को पूरे जो मानचित्र है इसको आच्छा से आपको समझना होगा और अच्छा से यहां पे बहुत सारे spot बहुत सारे symbol रहता है temple का symbol आपको थोड़ी सी मैं यहां पे zoom करके दिखाऊंगा कि यहां पे यह जो symbol वाला area है conventional symbol कहा जाता है क्या कहा जाता है conventional symbol याद रखेंगे जो hindi medium के भी दर्ती है conventional बोला जाता है ताकि आप गलती ना करें symbol को सही सही नाम में जने और टपोशिट के इतिहास भी बता दिए कहां से डाउनलोड करेंगे मानचीतर है मैं फिर से एक बार बता दूँगा आपको last में ठीक है आपका क्रिसी कार जो जो में बता रहा है पीला कलर बता रहा है था ना आपको यह देखिए पीला कलर बला क्या है cultivated land है यहाँ पे आपका पेड़ है green color में यहाँ पे आपका दिग रहा है district level boundary आपका district boundary village boundary, state boundary सब यहाँ पे देया गया है तो यह सब आप index देखके समझ जाएगे कौन सा चीज क्या है पहला main चीज आपको पकड़ना है बनस्पती, main चीज पकड़ना है क्रिसी, main चीज पकड़ना है नदी, main चीज पकड़ना है उच्चवाच, main चीज पकड़ना है अधिवास कहां पे आपका settlement है कहां पे फेलो लेंड है कहां पे agriculture है और कहां पे कुछ प्रिशी भी नहीं हो रही है जो की बंजर भूमी है बैट लेंड एरिया है और क्या देखना है एक जगह से दूसरे देखा का दूरी वह भी आप पता लगा सकते हैं क्योंकि आपके पास map scale है कि दो किलो मीटर दो सेंटीमिटर बरावर एक किलो मीटर यह आपका मानचित्र में दिया गया है किसी भी जगह से किसी भी जगह दूर है बताओ तो आप कैसे क्या करोगे कि यह जगह से scale से map लेना यहां से दूरी कितना मालो आपका दौस सेंटीमिटर दूरी है तो दौस सेंटीमिटर बरावर मतलब scale कितना है जो मानचित्र में हम देख रहे हैं इसी को धाल के रूब में भी हम यहाँ पे बना सकते हैं जिसका मैं आगला जो live session है उसको मैं बताऊंगा last में मैं बताऊंगा कि कईसी इस मानचीत्र को डाउनलोड किया जाये तो चलिए मैं उसको बता रहा हूँ कि डाउनलोड मैं जाईए जो कि के समने पेच खुल जाएगा और यहां पर देख सकते बहुत सारे स्टेट मैप मिल सकते हैं बहुत सारे आपका code मिल सकते कि कौन सा map लेंगे जैसे आप यह जो है यह free में आप download कर सकते हैं यहाँ पर इस तरह आपको दिखेगा और यहाँ से map जो है आपको download हो जाएगा और आपके समने यह map जो है वो आ जाएगा दूसरी मैं important चीज मैं last फिर भी एक बार मैं बता रहा हूँ map के जो numbering code अगर माल लीजिए आप किसी state से बिलंग करते हैं मद्द प्रदेश से 36 गर से बंगाल से दिवीपी से दिल्ली से किसी भी area के area हो आप तो आपको चाहिए map के code number की आप आपने area के map चाहिए आप research कर रहा है लेकिन आप research में आपको पता नहीं कि आपके area वाला कुन सा है आपके area कितना number मैं आपके area से related है उसके लिए भी आप इस website में जाईए यहां से download कीजिए और यहां से आप अपना जो code number है उसको पाइचे निए ऐसे माल लिए यह 36 गड़ का है मैंने यह 36 गड़ का series को निकाला और यहां पर ABCD लिखाए देखिए तो 36 गड़ यह EC code में जो यहां पर आ रही है और यहां से किसी भी map को हम ले सकते हैं और उसके बाद इस तरह जो map है यह एक map है मानचितर है जो आप analysis कर सकते हैं analysis के बहुत सारा diagram होता है वो diagram कैसे बनता है मैं upcoming video में जरूर लाओंगा एक separate separate diagram के लिए separate separate video बनेगा यह मैं आज इस video में basically आपको बताने के कुशिस किये कि इस मानचितर में इतियास क्या था इस मानचितर के सार्भयाव इंडिया में क्या-क्या है इस मानचितर को कैसे gridding किया गया है मैं फीर से बता दे रहूं मैं इसके gridding मैं कैसे किया और इसमें मानचितर में जो भारत को अलग-अलग भागों में बाटा गया है और एसमें एक डिग्री बाई एक डिग्री जो grid है उसको हमने 4-4-16 grid में divide किये और वो पंड़ा-पंड़ा मिनिट में यहां पे देख सकते हैं जो degree, one by one degree जब यहां पे हुआ तो यहां पे वो हो गया इस तरह कि वो एक पंड़ा मिनिट में division में अंतराल देखने को मिला जो कि यहां पे map scale में भी परिवर्तन हुआ यह सारी चीज को आपको मैंने बताया और next जो हमारा जो session आएगा अभी हम देख लेते हैं क्या-क्या comment आपने किया है और यहां पे कौन क्या comment किये वो मैं एक बार देख लूँगा ताकि मेरे पास यहां पे जो है clear यहां पे पता चलेगा यहां पे देर रहा है सर यहां पे देख रहा है सर लिखा है थैंक्यू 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 तो आल यहां पे अब लोग के सभी को comment मुझे दिख गया है और basically यह next coming session में हम यह जो toposuit है इसके जो basic diagram होते हैं कि किस तरह इस diagram को बनाया जाता है वो सारी मैंने यहां पे लाओंगा separate video average slope, relative relief, ruggedness index, dense density आपका river density, river pattern आपका उच्च बाच के बहुत सारे pattern होते हैं उसके बारे में भी लाएंगे CD number ढाल क्या है, जल प्रपात क्या है इस तरह बहुत नानान प्रकार के समुच्च रखा के बारे में और भी है तो आज मैंने एक basic introduction आपको देने को प्रयास किया समुच्च रखा के बारे में जानकरे दिये कैसे हमको latitude, longitude देखने को मिलती है और इसमें हम कुछ जो related प्रस्न भी पूछते है मैंने आलाद video लाओंगा क्योंकि बहुत बड़े हो जाएगा इसमें सेशन में तो प्रस्न एंसर के जो question answer क्या आलाग एक टपोशिट से related हमने बताऊंगा क्योंकि लंबा समय से बहुत लोग नहीं देख पाते हैं इसलिए मैंने उसको separate कर दूँगा तो आज इस लाइट सेशन का मैं एहीं पर समाप्त करता हूँ टपोशिट धरातली मानचीतर में किसी पकार about introduction की उपर कुछ प्रस्न होगा तो आप सिधा live chat कर सकते हैं और next class से हमारा drawing class जो है कि टपोशिट मानचीतर में क्या-क्या drawing हम कर सकते हैं उसको हम लाएंगे thank you thank you to all